Hello friends, welcome to our channel CIVILTECH for civil engineering experts. जो भी स्टूडेंट्स SSC jen exams की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होने वाली है। Thousand plus most expected question की सीरीज़ हम डिस्कस कर रहे हैं। पार्ट नौ हम इसके का, काफ़ी अच्छे से कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम इसका पार्ट टेन डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स बिना देरी के जल्दी से शुरू करते हैं। <clears throat> क्वेश्चन नंबर वन है इस सीरीज़ में, which of the following statement is true? Statement A है workability reduces with time, B workability does not reduce with time and C workability remains constant. अब हमें ऑप्शंस बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है। तो जो इसका करेक्ट आंसर है वो है इसका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि वर्केबिलिटी रिड्यूसेस विथ टाइम। अब हम पहले वाली सीरीज़ में भी डिस्कस कर चुके हैं इस बारे में कि जो सीमेंट होता है वो मॉइस्चर के कांटेक्ट में आते ही या उसमें पानी मिलते ही उसका हाइड्रेशन प्रोसेस शुरू हो जाता है, तो इस वजह से वो वाटर को अब्जॉर्ब करना शुरू कर देता है। अब जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा तो वैसे वैसे मतलब जितना हमें वर्केबिलिटी के लिए उसमें पानी मिलाया है, प्लेसिंग किया है उसमें, अब जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा तो पानी अब्जॉर्ब कर लिया जाएगा और इस वजह से उसकी वर्केबिलिटी डिक्रीज़ हो जाएगी। मतलब एट अ टाइम जब हमने साइट पे मिक्स किया है तब की वर्केबिलिटी, और मान लीजिए कि हम उसको एट आवर्स टेन आवर्स बाद यूज़ कर रहे हैं या ट्वेल्व आवर्स बाद यूज़ कर रहे हैं, तो उस टाइम पीरियड के गैप की वजह से उसकी वर्केबिलिटी डिक्रीज़ हो जाएगी। तो इसका ऑप्शन नंबर वन सही है, workability reduces with time. Next question है, which of the below property of aggregate is not desirable? Options are, first option smooth texture, second well graded, third angular shape and fourth smaller size. अब हमें इसमें से बताना है कि कौन सा वाला एग्रीगेट है जिसे डिज़ाइन पर्पस के लिए यूज़ जनरली नहीं किया जाता है। तो जो इसका करेक्ट आंसर है वो है एंगुलर शेप। एंगुलर शेप को डिज़ाइन नहीं किया जाता है, स्मूथ टेक्सचर वाले एग्रीगेट यूज़ किए जाते हैं, वेल ग्रेडेड यूज़ किए जाते हैं, स्मॉलर साइज यूज़ किए जाते हैं। स्मॉलर साइज़ के अलावा मतलब जब बात की जाए कि रिइंफोर्समेंट के लिए या पेमेंट स्ट्रक्चर के लिए, तो इससे पहले वाली पार्ट जब हमने डिस्कस किया था तब हमने बताया था कि आई एस कोड के अकॉर्डिंग ट्वेंटी एम एम तक के जो एग्रीगेट होते हैं वो रिइंफोर्समेंट में यूज़ किए जाते हैं and forty M M and above के एग्रीगेट पेमेंट स्ट्रक्चर के लिए यूज़ किए जाते हैं। और अगर ट्वेंटी एम एम से बिलो वाले एग्रीगेट यूज़ करने हैं तो वो फिर डिपेंड करता है कि वो किस पर्पज़ के लिए यूज़ किए जा रहे हैं, उन्हें कहाँ यूज़ किया जाएगा।
तो यहाँ पर प्रॉपर्टीज ऑफ एग्रीगेट देख लेते हैं हम। Aggregate should provide space for cement paste so as to lubricate the area. मतलब जो एग्रीगेट होता है, एग्रीगेट के बाद में जो स्पेस बचता है वो सीमेंट पेस्ट से फिल किया जाता है। The parameter like texture, size, shape, grading are to be considered. Larger size, यहाँ पर लार्जर साइज है, इसके अलावा स्मॉलर साइज भी यूज़ किए जाते हैं। क्यूबिकल यूज़ किए जाते हैं। Round and rough texture aggregate are preferred. ये इसकी इंपॉर्टेंट लाइन है। लार्जर साइज, स्मॉलर साइज भी यूज़ किया जाता है, वो डिपेंड करता है कि हम मतलब हमारा पर्पज़ ऑफ स्ट्रक्चर क्या है, कहाँ पर हमें यूज़ करना है। Cubical, round, rough texture aggregate are preferred. The shape and texture of aggregate affect the property of fresh concrete more than harden concrete. Shape और टेक्सचर अफेक्ट करता है। Concrete is more workable when smooth and round aggregate is use. मतलब क्वेश्चन हमारे पास ऐसे ही आ जाए कि वर्केबल कंक्रीट के लिए कौन से वाले एग्रीगेट यूज़ किए जाते हैं, रफ या स्मूथ। तो यानी कि रफ या स्मूथ, और स्मूथ के साथ में आपको राउंड भी, भी ऑप्शन में दे दे कि स्मूथ एंड राउंड या रफ एंड एंगुलर एग्रीगेट। तो जब वर्केबल की बात आए तब smooth and round aggregate use किए जाते हैं instead of, instead of rough angular and elongated aggregate. इनकी बजाय मतलब rough angular and elongated aggregate use नहीं किए जाएँगे बात जब वर्केबल की आती है। मतलब एग्रीगेट जो होते हैं ना, जैसे, अ, स्मूथ एग्रीगेट है, राउंडेड एग्रीगेट है, इनके मेरिट्स है तो इनके डिमेरिट्स भी है। इसी तरीके से एंगुलर एंड इलोंगेटेड एग्रीगेट के मेरिट्स भी है तो डिमेरिट्स भी है। अब वो डिपेंड करता है कि हम उसे किस पर्पज़ से देखना चाहते हैं, कि स्ट्रेंथ के पर्पज़ से देखना चाहते हैं तो उसका अलग गुण निकल के आएगा, और उसे वर्केबिलिटी के हिसाब से देखना चाहते हैं तो उसका अलग गुण निकल के आएगा। आगे बढ़ते हैं, most natural sands and gravels from river beds and sea shore are smooth and rounded. अब जो मतलब जहाँ पर कंटिन्यू पानी का फ्लो होता रहता है तो इस वजह से वो पानी के फ्लो होने की वजह से जो एग्रीगेट होते हैं वो स्मूथ टेक्सचर के हो जाते हैं, क्योंकि पानी का कंटिन्यू फ्लो होता रहता है और वो रनिंग वाटर में रहते हैं तो वो नेचुरली राउंडेड शेप में आ ही जाते हैं। Are excellent aggregate. Crushed stone produces much more angular and elongated aggregate. मतलब, अ, किसी, अ, पहाड़ को मतलब क्रश्ड किया जा रहा है तो फिर उस वजह से जो एग्रीगेट हमें मिलता है वो एंगुलर और जनरली इलोंगेटेड टाइप के मिलते हैं। Which have a higher surface to volume ratio, मतलब उसका सरफेस टू वॉल्यूम रेशो ज़्यादा होता है। And better bond characteristics but require more cement paste to produce a workable mix. अब यहाँ बात की जा रही है वर्केबिलिटी के हिसाब से, तो वर्केबिलिटी के हिसाब से यह बताया जा रहा है कि रफ मतलब वर्केबिलिटी के हिसाब से बताया जा रहा है कि स्मूथ एंड राउंडेड एग्रीगेट सही रहते हैं वर्केबिलिटी के हिसाब से, लेकिन जो एंगुलर एंड इलोंगेटेड एग्रीगेट होते हैं ये इनका क्या बेटर बॉन्ड कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, लेकिन अगर इन्हें वर्केबल बनाना है तो वर्केबल के लिए इनमें सीमेंट पेस्ट की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। अब जैसे आप, आपको इस, इसको सिंपल लैंग्वेज में मैं समझाऊं तो मान लीजिए कि जैसे यहाँ हमार, यहाँ पर हमारे पास कोई स्ट्रक्चर है, अब यहाँ हमें राउंडेड एग्रीगेट यूज़ करना है, तो राउंडेड एग्रीगेट तो क्या होंगे ना कि ये इसके सरफेस एरिया को इस तरीके से कवर कर लेंगे, लेकिन एंगुलर एग्रीगेट इस तरीके से होंगे, एंगुलर एंड इलोंगेटेड एग्रीगेट, तो इनके बीच में क्या गैप ज़्यादा मेंटेन होगा। ये तो क्या एक दूसरे से राउंडेड एग्रीगेट तो एक दूसरे से मतलब इनके स्मूथ सरफेस होने की वजह से ये एक दूसरे से बेटर बॉन्ड बना लेंगे, इनके बीच में वॉइड्स इतना नहीं होगा जितना कि वॉइड्स एंगुलर एंड यहाँ पर इलोंगेटेड एग्रीगेट में मिलेगा। तो यहाँ पर सीमेंट पेस्ट की ज़रूरत तो पड़ेगी कम और यहाँ पर सीमेंट पेस्ट की ज़रूरत पड़ेगी ज़्यादा। तो अब मान लीजिए कि यहाँ पर मतलब हमें इकोनॉमिकली बात करनी है कि, कि मतलब यहाँ पर तो सीमेंट पेस्ट हो रहा है कम, अब सब मेन सीमेंट बहुत इफ़ेक्ट करती है रेट, सीमेंट की रेट की वजह से काफ़ी इफ़ेक्ट पड़ता है स्ट्रक्चर पे। तो यहाँ पर तो सीमेंट पेस्ट हो रहा है, इस जगह तो सीमेंट पेस्ट हो रहा है कम यूज़ और इस जगह सीमेंट पेस्ट यूज़ हो रहा है ज़्यादा, तो इस वजह से ये मतलब थोड़े इनकी रेट ज़्यादा डिफर कर जाएगी। तो एक ये भी रीज़न है इसके पीछे, मेजरली तो यही फैक्ट निकल के आता है। और आगे पढ़ते हैं इसमें, तो आप हर तरीके से मतलब इस चीज़ को याद रखें, वर्केबिलिटी के हिसाब से, स्ट्रेंथ के हिसाब से। स्ट्रेंथ के हिसाब से राउंडेड एग्रीगेट की तुलना में इलोंगेटेड एग्रीगेट सही रहते हैं, क्योंकि इलोंगेटेड एग्रीगेट एक दूसरे से बेटर बॉन्ड बनाते हैं। तो जहाँ बात स्ट्रेंथ की आए वहाँ इलोंगेटेड एग्रीगेट यूज़ किए जाएँगे। जैसे मान लीजिए कि रेलवे ट्रैक का पेमेंट स्ट्रक्चर तैयार करना है अब, या फिर हाईवे construction के लिए पेमेंट तैयार करना है रोड construction में, तो फिर वहाँ पर राउंडेड एग्रीगेट यूज़ नहीं किए जाते हैं, वहाँ पर फिर इलोंगेटेड एग्रीगेट यूज़ किए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। The surface texture of aggregate can be either smooth, a smooth surface can improve workability, yet a rough surface generate a stronger bond between the paste and the aggregate, creating a higher strength. ये सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पर पॉइंट है कि स्मूथ सरफेस तो वर्केबिलिटी इम्प्रूव कर देगा, लेकिन जो रफ सरफेस होती है एग्रीगेट के अंदर वो बेटर बॉन्ड डेवलप करती है पेस्ट का और एग्रीगेट का, और इस वजह से aggregate create a higher strength. ये मैं आपको समझाना चाह रही थी कि आप स्ट्रेंथ के केस में या वर्केबिलिटी के केस में दोनों चीज़ों को ध्यान रखते हुए सबके अपने अपने गुण और अवगुण होते हैं इसके अंदर।
आगे बढ़ते हैं। द ग्रेडिंग और size distribution, the grading और size distribution of aggregate is an important characteristics because it determines the paste requirement for workable concrete. मतलब पेस्ट की कितनी ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है, राउंडेड एग्रीगेट में तो कम ज़रूरत पड़ रही है और इलोंगेटेड एग्रीगेट में ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है। This paste requirement is the factor controlling the cost since cement is the most expensive component. It is therefore desirable to minimize the amount of paste consistence with the production of concrete that can be handled, compacted and finished with while providing the necessary strength and durability. The required amount of cement paste is dependent upon the amount of void space that must be filled and the total surface area that must be covered. मतलब हमने, हमें कितना यहाँ पर सीमेंट पेस्ट की ज़रूरत पड़ती है ये डिपेंड करता है कि जैसे मान लीजिए हम एंगुलर एग्रीगेट यूज़ कर रहे हैं तो एंगुलर एग्रीगेट की वजह से, अ, सरफेस में ज़्यादा, यहाँ पर ज़्यादा वॉइड्स क्रिएट है तो यहाँ पर ज़्यादा सीमेंट पेस्ट फिल होगा। तो इस वजह से मतलब ये डिप-, ये बताता है कि अगर इलोंगेटेड एग्रीगेट यूज़ कर रहे हैं तो इसका सरफेस एरिया ज़्यादा कवर होगा और इस वजह से हमें यहाँ पर सीमेंट पेस्ट की वॉइड स्पेस फिल करने के लिए ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। When the particles are of uniform size, मतलब यूनिफॉर्म साइज के पार्टिकल यूज़ कर रहे हैं हम, and the spacing is the greatest, but when a range of size is used the void spaced are filled. जैसे मान लीजिए कि हम कुछ बड़े साइज़ के पार्टिकल यूज़ कर रहे हैं और उसके बाद में हम यूनिफॉर्म ग्रेडेशन के साथ में छोटे पार्टिकल की यूज़ कर रहे हैं, तो वॉइड्स, वॉइड्स को पहले तो बड़े पार्टिकल से फिल किया जाएगा, ग्रेटर, ग्रेटर पार्टिकल से, और फिर उनके बीच में जो वॉइड्स है उन्हें उनसे छोटे साइज़ के पार्टिकल से फिल किया जाएगा। फिर जो वॉइड्स बचता है उसे सीमेंट पेस्ट से फिल किया जाएगा। तो यहाँ पर ये यही समझाने की कोशिश कर रहे हैं। When the particles are of uniform size, the spacing is the greatest, when but when a range of size is used as void space are filled and the paste requirement is lowered. ये भी एक तरीका है कि मतलब हमें पेस्ट रिक्वायरमेंट को कम करना है। जैसे हम चाहते हैं कि हमारा ना कॉस्ट भी नहीं बढ़े और हम, हम जैसे मान लीजिए कि पेमेंट स्ट्रक्चर की बात करते हैं कि रोड construction के लिए या मतलब रेलवे ट्रैक पर ही, रेलवे ट्रैक पर तो खैर कंक्रीट का यूज़ नहीं होता है, हम रोड construction की बात करते हैं। रोड construction के लिए हम यूज़ कर रहे हैं एंगुलर एग्रीगेट। अब बात आती है कि हम राउंडेड एग्रीगेट यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि फिर हमें उसकी स्ट्रेंथ नहीं, नहीं मिल पाएगी जितनी कि एंगुलर एग्रीगेट से इलोंगेटेड एग्रीगेट से मिलेगी। तो अब फिर यही है कि पहले तो इलोंगेटेड एग्रीगेट फिल किया जाए, फिर उसके बीच में जो वॉइड स्पेस है उन्हें उनसे छोटे पार्टिकल से फिल किया जाए। इससे क्या जो सीमेंट पेस्ट है ना उसकी वैल्यू जो पहले प्रोसेस फॉलो करते उसकी तुलना में कम हो जाएगी, तो इस वजह से इसकी कॉस्ट पे भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। The more this voids are filled, the less workable the concrete becomes, therefore a compromise between workability and economy is necessary. तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैं आपको अब, अब आप तसल्ली से एक बार, मतलब मैं इसको आगे ड्रैग कर रही हूँ, तसल्ली से एक बार इसको पढ़ लीजिएगा। जो भी इसमें एक्सप्लेन करने की चीज़ थी वो मैंने आपको समझा दी है। इस तरीके से पैराग्राफ को समझाने का ये पर्पज़ है ताकि आपके बेसिक क्लियर हो जाए, क्योंकि क्वेश्चन जो आ रहे हैं ना वो डायरेक्टली टर्म्स के अलावा बेसिक से रिलेटेड भी क्वेश्चन आ रहे हैं कि क्वेश्चन इस तरीके से घुमा के प्रेजेंट किया जा रहा है कि मतलब क्वेश्चन के अंदर आपको इस तरीके से बनाया जा रहा है कि आप एक एज अ जूनियर इंजीनियर आप किस तरीके से सोचते हैं चीज़ों को लेकर के, कि कोई पेमेंट स्ट्रक्चर है तो वहाँ पर आप किस तरीके का एग्रीगेट यूज़ करेंगे वर्केबिलिटी के हिसाब से या स्ट्रेंथ के हिसाब से, या आपको अपने उस स्ट्रक्चर को इकोनॉमिकल रखना है लेकिन आपके लिए रिस्ट्रिक्शंस है कि आपको इलोंगेटेड एग्रीगेट यूज़ करना है जिसका सरफेस वॉल्यूम एरिया ज़्यादा है, अब सीमेंट पेस्ट भी आपको कम फिल करना है, तो आप इनमें से कौन सा तरीका सुझाएँगे। तो ये इस तरीके से बेसिक क्लियर हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसी वजह से इस तरीके से पैराग्राफ को समझाया जा रहा है। आगे बढ़ते हैं। The result of VB test is expressed in terms of, options are first option second, first option second, second option meter, third newton per mm square and fourth option KG। तो जो इसका आंसर है वो है सेकंड में। ये जो एस है इसका मतलब है सेकंड। अब वीबी टेस्ट क्या होता है ये देखिए, ये वीबी के लिए अपरेटस है। The test measures the relative effort required to change. मैं मतलब सबसे पहले आपको इसको सिंपल तरीके से समझा देती हूँ। सिंपल तरीके से ये है कि कितने सेकंड्स लेता है इस कॉनिकल शेप से। मान लीजिए कि इस कॉनिकल शेप में ये स्लम्प कॉर्न जैसा ही शेप है, स्लम्प कॉर्न में इसमें यहाँ पर फिल किया जाता है कंक्रीट को, और उसके बाद इस स्लम्प कॉर्न को तो यहाँ से हटा दिया जाता है और ये यहाँ पर सिलेंडर है, और फिर इसको ये यहाँ पर वाइब्रेटिंग टेबल पे रख करके और इसे वाइब्रेट किया जाता है। और यहाँ पर सेकंड्स में ये बता देता है कि कॉनिकल शेप से इसे परफेक्ट सिलेंड्रिकल शेप में आने पे कितने सेकंड लगे हैं वाइब्रेशन के दौरान। तो ये बेसिकली ये बताता है कि स्लम्प कोण में इसे कॉनिकल शेप से सिलेंड्रिकल शेप में आने के लिए कितने सेकंड का समय लगा है। ये एक वर्केबिलिटी टेस्ट करने का ही, वर्केबिलिटी टेस्ट ही है इसका वीबी कंसिस्टोमीटर से। द अब, अब मैं इसको एक्सप्लेन कर देती हूँ कि अब क्या चीज़ कहना चाह रहा है ये। The test measures the relative effort required to change a mass of concrete from one definite shape to another. For example, from conical to cylindrical by means of vibration. The time required for complete remolding in seconds is considered as a measure of workability and is expressed as the number of VB seconds. तो अब आई होप अच्छा, आप अच्छे से समझ गए होंगे कि इसमें क्या होता है। वीबी कंसिस्टोमीटर में वर्केबिलिटी चेक की जाती है कि एक पर्टिकुलर शेप से उसे दूसरे पर्टिकुलर शेप में लाने के लिए, अ, थ्रू वाइब्रेशन कितने सेकंड का समय लगता है, तो वर्केबिलिटी टेस्ट की जाती है इस प्रोसेस से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, plastering is also called. Options are precasting, pargeting, porting and polishing. तो plastering is also called as pargeting. अब पारगेटिंग से रिलेटेड आईएस कोड में तो कोई टर्म है नहीं, इस आईएस कोड के अलावा टर्म है पारगेटिंग से रिलेटेड। पारगेटिंग और sometimes pargeting is a decorative और waterproofing plastering applied to building walls. The term if not the practice is particularly associated with the English countries of Suffolk and Essex. In the neighbouring country of Norfolk the term pinking is used. तो ये एक पुराने SSC jen exams में ये आया हुआ क्वेश्चन है, इसलिए मैंने सोचा आपको ये भी बता दूँ कि प्लास्टरिंग को पारगेटिंग भी कहते हैं। जनरली ये वर्ड यूज़ नहीं किया जाता है, लेकिन ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आया हुआ क्वेश्चन है, इसीलिए यहाँ पर ये कंसिडर किया गया है, क्योंकि वैसे जनरली यहाँ वही क्वेश्चन कंसिडर किए गए हैं जो आईएस कोड से रिलेटेड, मतलब जिनका टॉपिक आईएस कोड से रिलेटेड सही है और बिलीवेबल मटेरियल है, और ये भी पुराने एसएससी एग्जाम में आया हुआ है, लेकिन ये पारगेटिंग जैसा वर्ड आईएस कोड में कहीं नहीं है, ये आईएस कोड के अलावा टर्म है। एक और क्वेश्चन है जिसका आईएस कोड में इतना कोई खास जिक्र है नहीं, ये आईएस कोड के अलावा क्वेश्चन आया है। क्वेश्चन नंबर है इसका, dash is use to ensure that the thickness of plastering is uniform. Options are bull point, pivot point, bull mark, bench mark. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बुल मार्क। अब आप देखेंगे कि प्लास्टरिंग में थिकनेस जो होता है इंश्योर करने के लिए, थिकनेस को इंश्योर करने के लिए बुल मार्क जो होता है वो कैसे यूज़ किया जाता है, तो आप इसको डायग्राम से अच्छे से समझ पाएंगे। ये देखिए, ये बुल बुल मार्क होता है। जैसे अब इस सरफेस पे, इस सरफेस पे प्लास्टरिंग करनी है। अब बुल मार्क यानी कि मान लीजिए कि हमें 15 एम एम की प्लास्टरिंग यहाँ पर करनी है, तो 15 एम एम की प्लास्टरिंग के लिए एक करेक्ट एक जगह स्पेसिफाई कर दिया जाता है कि ये 15 एम एम की विड्थ है, ये 15 एम एम की विड्थ है। अब इस विड्थ से मतलब इस थिकनेस से, थिकनेस के रेफरेंस में ही बाकी वाले एरिया के अंदर प्लास्टरिंग की जाएगी। तो इस तरीके से जब एक फिक्स पॉइंट मार्क कर दिया जाता है तो उसे कहते हैं bull mark. Bull mark are made at appropriate distance. These act as a reference for plastering thickness. Plastering thickness के लिए एक रेफरेंस की तरह यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in plastering the first coat is called dash and its thickness should be dash M M. Options are first option under coat 6 to 9 M M, floating coat 6 to 9 M M, floating coat 10 to 15 M M and under coat 10 to 15 M M. अब जो फर्स्ट कोट होती है उसे बोलते हैं अंडर कोट, और अंडर कोट में उसकी थिकनेस होती है 10 टू 15 एम एम। ये इसका करेक्ट आंसर है। अब, अब आप देखिए, ये है प्लास्टरिंग से रिलेटेड I S code 16611972। ये भी इम्पोर्टेंट है, आप अच्छे से ध्यान रखें कि प्लास्टरिंग से रिलेटेड कोड कौन सा है। तो प्लास्टरिंग से रिलेटेड कोड यही है 16611972। अब इसमें प्लास्ट, इस वाले कोड में प्लास्टरिंग के क्या ऑपरेशन बताए गए हैं। इस कोड का एक क्लोज है 2.3.4, इसमें है clause under coats. Plaster coats often refer to as backing coat, मतलब अंडर कोट्स को बैकिंग कोट भी बोलते हैं। बैकग्राउंड कोट टाइप में मतलब समझ सकते हैं आप इस चीज़ को, बैकग्राउंड कोट यानी कि backing coat. The main function of which is to provide surface suitable for the application of succeeding coats. और they are following two types of under coat. दो तरीके के अंडर कोट होते हैं, जिसमें एक होता है रेंडरिंग कोट और सेकंड होता है फ्लोटिंग कोट। रेंडरिंग कोट को बोलते हैं first coat and floating coat को बोलते हैं सेकंड कोट। अब आप, अब आप अच्छे समझ गए होंगे कि जो हमारे ऑप्शंस में था, ऑप्शन के अंदर दो ऑप्शन थे, एक तो था अंडर कोट और एक फ्लोटिंग कोट। तो जो फ्लोटिंग कोट है वो तो बोलते हैं सेकंड कोट को और अंडर कोट बोलते हैं फर्स्ट कोट को।
इसके अलावा इसी कोड में एक टेबल है जिसमें थिकनेस बताई गई है। तो यहाँ देखिए आप, सिंगल कोट प्लास्टर है तो भी उसकी थिकनेस 10 टू 15 एम एम है। अगर टू कोट प्लास्टिंग है, यानी कि फर्स्ट तो है बेकिंग कोट एंड सेकंड है फिनिशिंग कोट। अब बात हमारे पास है बेकिंग कोट की, बेकिंग कोट भी बोल सकते हैं या अंडर कोट भी बोल सकते हैं। इस चीज़ को आप अच्छे से ध्यान रखिएगा कि इसे बेकिंग कोट भी बोला जा सकता है। नेक्स्ट कभी क्वेश्चन आए तो, क्योंकि कोड में डायरेक्टली बेकिंग कोट लिखा हुआ है, अंडर कोट भी बोला जा सकता है। तो इसकी होती है 10 टू 15 एम एम। और इसके अलावा जब थ्री कोट्स होता है तो थ्री कोट्स में फर्स्ट होता है base coat, second coat and finishing coat. तो इसकी जनरली होती है 10 टू 15 एम एम। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का आंसर है कि जो फर्स्ट कोट होती है उसे डिफाइन किया जाता है अंडर कोट और its thickness should be 10 to 15 M M. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement is true. First, mud plastering does not require curing. Second, mud plastering require curing. Third, it depends on the situation. अब हमें इसमें से बताना है कि कौन सा ऑप्शन ट्रू है, ए है, बी है या सी है, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका ए ऑप्शन सही है, mud plastering does not require curing. अब आपने देखी होगी कई कई जगह, मतलब फ़िलहाल तो इतनी ज़्यादा होती नहीं है, लेकिन मड प्लास्टरिंग होती है, मतलब मिट्टी से लेपा जाता है घरों को। तो उसमें आपने गौर किया होगा तो पहले ही मतलब पानी से पहले उसकी तराई कर दी जाती है और फिर उसके ऊपर मड प्लास्टरिंग की जाती है, जो मिट्टी से लेपना जिसे कहते हैं नॉर्मली लोकल लैंग्वेज के अंदर कि मिट्टी से लेपन किया जाता है। तो पहले उसकी पानी से तराई कर दी जाती है और फिर उसके ऊपर लेपन किया जाता है और उसके बाद उस पर पानी का छिड़काव नहीं किया जाता है। तो mud, mud plastering does not require curing, क्योंकि वो पानी अगर उस पर डालेंगे तो वो रिमूव हो जाएगी उसकी सरफेस से। ये देखिए इस तरीके से मड प्लास्टरिंग होती है। कई जगह इसमें काउ डंग भी मिलाते हैं।
एक है कि अगर क्वेश्चन इस तरीके से आ जाए कि है ना मड प्लास्टरिंग करनी है और पानी के भी थोड़े बहुत चांसेस हैं आने के, तो आप क्या उसमें मतलब ऐड करेंगे? तो the mud plaster is not waterproof, so to tackle that a cow dung wash और lime wash is applied after plastering. ये भी एक कभी क्वेश्चन आए तो आप इस चीज़ को भी ध्यान रखें कि काउ डंग वॉश या lime wash is applied after, after plastering. बाकी आप इसे तसल्ली से पढ़ लीजिएगा, नॉर्मल है, ऐसा कुछ नहीं है इसमें। ये हेयर लाइन क्रैक के लिए है कि मतलब इसमें सही से मतलब बॉन्ड उसका क्रिएट हो जाए, इस, इसलिए किसका यूज़ किया जाता है, जैसे फ्लोटिंग ट्रॉवल यूज़ किया जाता है या कि उस क्या यूज़ किया जाता है, तो इसमें इस तरीके का एक, अ, हैमर यूज़ किया जाता है, वुडन हैमर होता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statement is true? Options are, first option the quality of water governs the strength of concrete, सही है, वाटर के साथ में उसकी क्वालिटी तो इफेक्ट करेगी ही करेगी स्ट्रेंथ की, मतलब जितना हमें उसकी कंसिस्टेंसी के हिसाब से, सेटिंग के हिसाब से पानी चाहिए तब तक तो उसकी क्वालिटी सही रहेगी। और मान लीजिए कि हम एक्सेस वाटर मिला रहे हैं तो फिर वो कंक्रीट परमेबल हो जाएगी, उसमें ब्लीडिंग होने के चांसेस हो जाएँगे, सेग्रीगेशन हो जाएगा, वेटर मिक्स क्रिएट हो जाएगा वो, तो उसकी क्वालिटी इफेक्ट करेगी ही करेगी, उसकी स्ट्रेंथ भी इफेक्ट करेगी फिर। नेक्स्ट सेकंड है, the quantity of water require for concreting depends upon the grading of aggregate and method of compaction. ये भी सही बात है कि मतलब पानी की कितनी हमें क्वांटिटी चाहिए ये डिपेंड करता है कि एग्रीगेट का ग्रेडिंग कितना है और मेथड ऑफ कॉम्पैक्शन हम कौन सा यूज़ कर रहे हैं, हैंड कॉम्पैक्शन यूज़ कर रहे हैं या मैकेनिकल कॉम्पैक्शन यूज़ कर रहे हैं, मैकेनिकल में वाइब्रेशन यूज़ कर रहे हैं या किस तरीके का कॉम्पैक्शन यूज़ कर रहे हैं, ये, ये भी डिपेंड करता है कि हमें क्वांटिटी ऑफ वाटर कितना रिक्वायर्ड है। नेक्स्ट स्टेटमेंट है, 10% excess of water reduces the strength of concrete by 15%। And fourth है ऑल ऑप्शंस आर करेक्ट, तो इसमें सभी ऑप्शंस करेक्ट हैं। The quality of water governs the strength of concrete, ये भी सही है, और क्वांटिटी ऑफ वाटर ये भी सही है क्योंकि ग्रेडिंग ऑफ एग्रीगेट पे और मेथड ऑफ कॉम्पैक्शन पे डिपेंड करता है। अगर 10% एक्सेस हो जाए वाटर मतलब कंक्रीट में तो उसकी स्ट्रेंथ 15% रिड्यूस हो जाएगी। अब इसके अलावा वाटर से रिलेटेड I S code 456 2000 में वाटर से रिलेटेड क्या-क्या क्लॉज है एक बार वो भी पढ़ लेते हैं, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट तो आप समझ ही गए हो। इसके अलावा भी वाटर से रिलेटेड कुछ और चीज़ें हैं इंपॉर्टेंट।
तो 5.4 क्लोज है I S code 456 2000 में रिनफोर्स कंक्रीट स्ट्रक्चर के लिए। Water used for mixing and curing shall be clean and free from injurious amounts of oil, acids, alkali, salt, sugar, organic material और other substance that may, that may be deleterious for to concrete और स्टील। वो उसमें कोरोजन इफेक्ट कर देंगे, पोर-, पोरोसिटी इफेक्ट कर देंगे, तो इस वजह से ये एसिडिक नेचर वाले सब्सटेंस उसको इफेक्ट करेंगे। 5.4.4 क्लोज है। Water found satisfactory for mixing is also suitable for curing concrete. However, water used for curing should not produce any objectionable stain or unsightly deposit on the concrete surface. The presence of tannic acid or iron compounds is objectionable. अब ये इम्पोर्टेंट टर्म है। क्या होता है ना कि कुछ लोग इस तरीके से कंजूसी कर देते हैं कि कंक्रीट के अंदर तो वो मिला रहे हैं सही पानी, और जब बात आती है ना कि हमें उसकी तराई करनी है तो तराई में वो सॉल्टी वाला पानी यूज़ कर लेते हैं कि हाँ कोई बात नहीं, चलेगा चलेगा। तो ये क्योरिंग के लिए ये वाला पानी, मतलब जो सॉल्टी नेचर वाला पानी या एसिडिक नेचर वाला पानी, वो सही नहीं रहता है। मतलब जिसमें एसिडिक की क्वांटिटी हो इस या अदर सब्सटेंस हो, जो अभी यहाँ बताए गए थे ऊपर, जो भी यहाँ बताए गए थे, oil, acids, alkali, salt, sugar, organic matter, other substance, इस तरीके के हो तो कंक्रीट मिलाते वक्त तो हम मान लीजिए कि सही यूज़ कर रहे हैं पानी। अब क्योरिंग की बात आती है तो क्योरिंग में हाँ कोई नहीं चलेगा चलेगा, तो ये सही नहीं है। अब इससे रिलेटेड ही ये क्लॉज है कि क्योरिंग में भी हम we found satisfactory for mixing is also suitable for curing concrete. However, water used for curing should not produce any objectionable stain or unsightly deposit on the concrete surface. The presence of tannic acid or iron compounds is objectionable. तो आप, अब आप समझ ही गए होंगे कि इस क्लॉज को क्यों यहाँ अटैच किया गया है। अब एक चीज़ और है कि effects of excess water in concrete mix. जैसे मान लीजिए कि पानी की मात्रा ज़्यादा हो गई है कंक्रीट में, तो क्या-क्या चीज़ उसको इफेक्ट करेगी। एक तो उसकी स्ट्रेंथ में रिडक्शन हो जाएगा, ये आप सिंपल इसकी समझ जाएँगे कि स्ट्रेंथ में रिडक्शन हो जाएगा। ड्राइंग श्रिंकेज क्रिएट हो जाएगा उसमें, loss of abrasive resistance, permeability उसमें इंक्रीज हो जाएगी, क्योंकि मान लीजिए कि ये स्ट्रक्चर है, अब इसमें जब तक वॉइड्स फिल करने हैं, ये एग्रीगेट है इसमें, अब जब तक इसमें वॉइड्स फिल करने हैं तब तक तो इसमें पानी फिल हो जाएगा, वो अब्जॉर्व कर लेगा, लेकिन जै-, जैसे ही इसमें अमाउंट एक्सेस हुआ वाटर का तो फिर वो क्या होगा, परमेबल हो जाएगा, मतलब वो उससे बाहर निकलने लग जाएगा, तो इंक्रीज इन परमेबिलिटी। इसके अलावा dusting and scaling, dusting and scaling क्या टर्म है कि पानी अगर ज़्यादा हो गया तो क्या होगा, वो सरफेस पे आ जाएगा, मतलब जो स्ट्रक्चर है उसकी सरफेस पे क्रिएट हो जाएगा ये।
फाइन पाउडर मतलब फाइन पाउडर जैसा जो सीमेंट मिक्सचर वाला होता है फाइन पाउडर, वो उसकी सरफेस पे क्रिएट हो जाएगा, इस वजह से उसमें डस्टिंग एंड स्केलिंग क्रिएट हो जाएगी। और इसके बाद में इसका इनडायरेक्टली इफेक्ट क्या होगा, रिड्यूस इट्स ड्यूरेबिलिटी। आपको और अच्छे से समझना है तो ये यहाँ आगे अटैच किया हुआ है इसका एक्सप्लेनेशन भी। मैं इसको तसल्ली से ड्रैग कर रही हूँ, ये वही चीज़ है जो हम आप काफ़ी बार डिस्कस कर चुके हैं, आप तसल्ली से इसे एक बार पढ़ लीजिएगा। ये ड्राइंग श्रिंकेज क्रिएट हो जाता है, loss of abrasive resistance, permeability, dusting, scaling, reduce durability. I hope आप समझ जाएंगे इस चीज़ को। मैंने तसल्ली से ड्रैग किया, आप पॉज करके तसल्ली से पढ़ लीजिएगा। ये वही चीज़ है जो अभी मैंने आपको शॉर्ट ब्रीफली समझाई है, क्योंकि हर चीज़ एक्सप्लेन करने बैठ जाएंगे तो काफ़ी टाइमिंग लग जाएगा, हमें सिलेबस भी कवर करना है, दूसरे सब्जेक्ट भी कवर करना है, इसलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the method of voids for determination of the quantity of cement paste it is assumed that, options are, first option voids in coarse aggregate are filled by fine aggregate, second voids in fine aggregate are filled by the cement paste, and third voids of fine aggregate is equal to total voids in coarse aggregate plus 10% extra, and fourth option all options are correct. तो इसमें चार ऑप्शंस करेक्ट हैं, या आप इसको पढ़ते ही समझ गए होंगे कि कोर्स एग्रीगेट के जो बीच में स्पेस होता है उसे फाइन एग्रीगेट से फिल किया जाता है, फाइन एग्रीगेट के बाद में जो स्पेस बचता है उसे सीमेंट पेस्ट से फिल किया जाता है, और फाइन एग्रीगेट का जो टोटल वॉल्यूम होता है वो coarse aggregate plus 10% extra, क्योंकि फाइन एग्रीगेट का सरफेस एरिया होता है ज़्यादा और कोर्स एग्रीगेट का होता है सरफेस एरिया कम, इसलिए 10% एक्स्ट्रा उसका मान के चलते हैं, लेके चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, pick up the correct statement from the following options are higher workability indicates unexpected increase in the moisture content, second higher workability indicates deficiency of sand, third in the concrete mix is dry The slump is zero. And fourth option all options are correct. तो इसमें से जो इसका करेक्ट आंसर है वो है option number 4, all options are correct. Higher workability ये इंडिकेट करती है कि उसमें पानी मॉइस्चर कंटेंट ज़्यादा है, जो डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली उसकी स्ट्रेंथ को इफेक्ट करता है। यानी कि कंक्रीट ऐसी हो कि वो वर्केबल भी हो लेकिन साथ में उसकी स्ट्रेंथ पे भी इफेक्ट ना पड़े, लेकिन हायर वर्केबिलिटी के चक्कर में उसमें एक्सेस वाटर यूज़ किया जाता है जो कि उसकी स्ट्रेंथ को इफेक्ट करता है। Higher workability index indicates deficiency of sand, उस पर ये भी सही है। और इसके अलावा अगर कंक्रीट मिक्स ड्राई है, मतलब हार्श मिक्स तैयार किया गया है, तो उसका स्लम्प जीरो होगा, क्योंकि, क्योंकि वो उसमें पानी मतलब कम ही होगा, तो इस वजह से वो स्लम्प जीरो ही क्रिएट करेगा। तो इस वजह से इसके सभी ऑप्शंस करेक्ट है। Thank you so much for watching, और please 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 like and subscribe ज़रूर करें एंड अपने फ्रेंड सर्कल में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इन वीडियो का लाभ मिले। Thank you.